हेलो मेरे न्यूज़ नियमित बीपीएससी चयन शिक्षक साथी शिक्षा जगत से जुड़े तमाम प्रकार के अधिकारी और बाबू को अभिनंदन। todaynews में आप सभी का स्वागत है। 10 अक्टूबर 2024 टॉप खबरों के साथ मैं प्रेजेंट हूँ। खबरों की शुरुआत होगी वेतन आज भी और प्रधान बीपीएससी टीआरई थ्री जीरो रिजल्ट पदस्थापन और स्थानांतरण को लेकर क्या आया अपडेट्स, मिसमैच डाउटफुल 12 अक्टूबर के बाद तरंग प्रतियोगिता अनुकंपा बहाली पर है अपडेट्स, पंचायत में पंद्रह हजार बहाली भी होगी। तो चलिए खबरों की शुरुआत करते हैं। शिक्षकों के स्थानांतरण को आवेदन शीघ्र, शिक्षा मंत्री का आया बड़ा बयान। जी हाँ फ्रेंड्स, शिक्षा मंत्री सुनील कुमार ने कहा है कि शिक्षकों का स्थानांतरण और पदस्थापन संबंधित ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शीघ्र ली जाएगी। जी हाँ, दिसंबर तक नए स्कूलों में शिक्षकों का पदस्थापन कर दिया जाएगा। गंभीर मामलों से ग्रस्त और दिव्यांग शिक्षकों के प्राथमिकता देने का निर्णय। सवाल यह है कि कब तक आवेदन लिए जाएंगे और कब तक पदस्थापन होंगे और नियमावली पदस्थापन स्थानांतरण को संशोधन को लेकर के उठी है मांग। और आपको बता दें, ब्रजवासी समेत अन्य शिक्षक संघ के नेता जो है प्रेजेंट हैं और वे जो है इस पर केस करने के मूड में हैं। अगर संशोधन प्रक्रिया नहीं हुई तो संशोधन की मांग पाँच छः बिंदुओं पर है और ये छः बिंदु जो खास करके उसमें है अनुमंडल को छोड़ प्रखंड को मान ले सरकार तभी यह मान्य है शिक्षकों को और संघ को। जी हाँ, अब इस पर जबरदस्त आमने सामने शिक्षक संघ और शिक्षक और सरकार आमने सामने हैं। देखना यह है कि सरकार इस पर क्या कुछ बड़ा मैटर लाती है। खबरें दूसरी ओर चलते हैं। शिक्षकों की काउंसलिंग पर निर्णय जो है 12 अक्टूबर के बाद ही होंगे। मिसमैच, डाउटफुल और अन्य प्रकार के उसमें त्रुटि, अंक पत्र या ओटीपी नहीं आए हैं या आधार ठीक नहीं है तो फ्रेंड्स जिस पर आपका ऑब्जेक्शन है वे डॉक्यूमेंट ओके रखें और 12 अक्टूबर के बाद आपको जो है डीआरसीसी से आपको मिलेंगे मौके। इसलिए और आपको बता दें कि जो दूसरे जिलों में डाउटफुल, मिसमैच या काउंसलिंग करा चुके हैं उनको वहीं डीआरसीसी पर सुधार के मौके मिलेंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, सरकार की ओर से, शिक्षा विभाग की ओर से इस पर जो है अनथेटिक पत्र एक दो दिनों में जारी हो जाएंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, नेक्स्ट खबर के रुख करते हैं। जीन्स और टी शर्ट में स्कूल नहीं आएंगे शिक्षक और कर्मी, जिला अधिकारियों को मिला निर्देश। ने नेतृत्व डीजे के आयोजन और रील बनाने पर नाराजगी है। जी हाँ, जीन्स और टी शर्ट पहनकर शिक्षक और शिक्षकेतर कर्मचारी स्कूलों के शैक्षणिक संस्थानों में नहीं आएंगे और यहाँ रील भी नहीं बनाएंगे। जी हाँ, ये दो तीन बातें खास करके आ रही है और खास करके वे शिक्षक जो बच्चों और स्कूल के रील बनाकर अपलोडेड कर रहे हैं उन पर आपत्ति दर्ज की गई है और इसको देखरेख की जिम्मा जिला शिक्षा पदाधिकारी समेत जिलाधिकारी को भी दिया गया है। शिक्षकों को आश्रितों को मिलेगी नौकरी। जी हाँ, अनुकंपा पर बासठ सौ इक्कीस राज्य के सरकारी स्कूलों में सेवा काल में मृत शिक्षक और शिक्षकेतर कर्मियों के आश्रितों को अनुकंपा के आधार पर यहाँ चौंसठ सौ इक्कीस नौकरी जो होगी दी जाएगी और सभी ये चौंसठ से इक्कीस उच्च माध्यमिक और विद्यालयों से हर उच्च माध्यमिक विद्यालय और सहायक एक एक पद सृजित किए गए हैं। शिक्षा विभाग ने बुधवार को नोटिफिकेशन यह जारी किया कि चौंसठ सौ इक्कीस पदों की बहाली बिहार जिला परिषद नगर माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालय की नियुक्ति और प्रोन्नति ये सब दिए जाएंगे। जी हाँ, नियमावली 2020 के गठित पैनल निर्माण समिति द्वारा यह निर्णय लिया गया है। नेक्स्ट खबर के रुख करते हैं फ्रेंड्स, शिक्षा विभाग की अनुकंपा पर चौंसठ से इक्कीस कर्मियों की होगी नियुक्ति के बाद और भी डिमांड की गई है कि अनुकंपा पर जो अभी आश्रित है उन्हें और भी वैकेंसी का मौका दिया जाए। एमडीएम को लेकर आ रही बड़ी अपडेट, स्कूलों में मध्याह्न भोजन योजना को हर हफ्ते की जांच को लेकर आ रही है बड़ी बात। जी हां, राज्य के सरकारी प्रारंभिक विद्यालयों में संचालित मध्याह्न भोजन योजना की हर हफ्ते जांच करनी होगी और एक नवंबर से जिला वार इसकी जांच कराई जाएगी। शिक्षा विभाग के व्हाट्सएप ग्रुप पर आ रही शिकायतों की जांच हेतु जो शिक्षा विभाग ने पाँच नंबर जारी किया था उस पर शिकायतों का अंबार लगा है और इसके बाद से जो है शिक्षा विभाग संज्ञान लेगा और एमडीएम पर जांच की प्रक्रिया आगे बढ़ जाएगी। जी हाँ, पंचायतीय राज विभाग में पंद्रह हजार पदों पर बहाली आने वाली है, कमिंग सून हुई है और इससे पहले इंटर स्तरीय बहाली की प्रक्रिया भी लाइन में बनी हुई है। कचहरी के फैसले की इस माह से ऑनलाइन देख सकेंगे आप। पंचायतीय राज्य मंत्री केदार प्रसाद गुप्ता ने कहा कि पंद्रह हजार बहाली चुनाव के लेकर चुनाव सॉरी चुनाव से पहले कर ली जाएगी। सूचना में प्रेस वार्ता में बुधवार को कहा कि प्रखंड पंचायती राज्य पदाधिकारी के उनतीस पदों पर नियुक्ति के लिए अधियाचना बीपीएससी को भेजी जा चुकी है और तीन सौ छाछठ पदों का अंक छड़ वाली पद है और फुल डिटेल्स इसका जानना चाहते हैं तो इसका जो है टेलीग्राम ग्रुप में हम पत्र डाल भी देंगे। दिग्गज उद्योगपति हमारे रतन टाटा जी का निधन हो चुका है, यह एक बेहद ही दुखद वाली बात है। मुंबई के अस्पताल में छियासी वर्ष की उम्र में आखिरी सांस ली और भावभीनी उनकी विदाई। जी हाँ फ्रेंड्स, दो हज़ार आठ में पद्म विभूषण दिए गए थे, उनको सम्मानित किए गए से। अब देखिए, प्रदेश अध्यक्ष पैक्स छब्बीस नवंबर से पांच चरणों में चुनाव होंगे और शिक्षकों को ड्यूटी लगने वाली है। खासकर के वे शिक्षक जो प्रोजाइडिंग का काम अब तक कर चुके हैं, उनकी ड्यूटी लगभग लगभग तय है शत प्रतिशत। नेक्स्ट खबर के रुख करते हैं। तरंग में इस बार गुलेल और गुल्ली डंडा की प्रतियोगिता भी होगी और तरंग प्रतियोगिता में 21 से 25 अक्टूबर तक पटना में कला और खेल विधाओं का होगा बड़ा आयोजन। जी हाँ फ्रेंड्स, और वेतन सैलरी अपडेट में बता दें कि वेतन भुगतान की प्रक्रिया आज भी चलने वाली है। जी हाँ फ्रेंड्स, वेतन भुगतान जो एसएसए का बाधित है और आज भी वेतन भुगतान की प्रक्रिया चलेगी। इसमें संपूर्ण जिला की अगर बात करें तो 20 से 25 ऐसे जिले हैं जहाँ वेतन भुगतान की प्रक्रिया शत प्रतिशत कंप्लीट हुई है। कल वेतन भुगतान की प्रक्रिया जो हुई है आधे अधूरे हुई है, यानी कि अभी भी उसमें शेष है। तो शेष होने का मतलब है कि वेतन भुगतान की प्रक्रिया भी चलेगी। अब सवाल यह है कि एरियर को लेकर के क्या कुछ मुडअप है। आपको बता दें कि एरियर में छियालीस परसेंट वाली एरियर, चार परसेंट और तीन परसेंट वाली एरियर पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, बक्सर, भोजपुर, बांका, गया, गोपालगंज, सिवान, ये सभी जगहों पर तीन परसेंट चार परसेंट वाली वेतन भुगतान प्रक्रिया में एरियर बकाया है। बड़ी एरियर के रूप में अगर देखा जाए तो मधुबनी में डीपी का एरियर फंसा हुआ है, जो लाखों लाखों रुपया फंसा हुआ है, उनकी भी एरियर भुगतान की प्रक्रिया संभवतः इस बार होगी, क्योंकि यह राशि है, अगर नहीं होती है तो ये डीपीडीओ साहब की लापरवाही होगी। देखिए, जो भी शिक्षक साथी मधुबनी से संबंधित है, जिला इकाई के नेता से संपर्क करिए, सबसे पहले अपना एरियर भुगतान कराइए, माँ भुगतान ऑटोमेटिकली आपकी हो जाएगी। उसके लिए सब लाइट बिंदु रहते हैं, तो एरियर भुगतान कहीं भी किसी से संबंधित है तो निश्चित ही एरियर भुगतान करवाने का प्रयास करें, चाहे मातृत्व चिकित्सकीय हो या चार या तीन परसेंट डी हो या पंद्रह परसेंट, पंद्रह परसेंट वाला भोजपुर में भी बकाया है, तो ये जो बकाया है उन्हें कराने का प्रयास करें और सबसे पहले एरियर भुगतान कराएं माह भुगतान से पहले, ये आपकी चालाकी होगी। और ऐसा होता है तो आपका एरियर निकल जाएगा और वेतन भुगतान की प्रक्रिया में साथ साथ एरियर भी निकल जाएगा। तो ये आपको ध्यान देने वाली बातें हैं। वही साथ साथ बता दें, प्रधान बीपीएससी टीआरई थ्री जीरो रिजल्ट संबंधी क्या जानकारी आ रही है कि प्रधान और बीपीएससी टीआरई थ्री जीरो का भी रिजल्ट कमिंग ऑन सुन है। जैसे कि आप जानते हैं कि बीपीएससी टीआरई थ्री जीरो का फाइनल आंसर की जारी हो चुके हैं, रिजल्ट का वेट है और प्रधान का जो रिवाइज आंसर की है, मैंने फाइनल आंसर की के साथ साथ आपका उसका रिजल्ट भी आ जाएगा। तो ये इंतज़ार है, देखना ये है कि और कितना समय लगता है, जो कि समय या तय समय था कि सितंबर लास्ट तक, लेकिन दशहरा पर्व त्यौहार आने के कारण इसमें विलंब हो रहा है। इसके बाद वेतन भुगतान की प्रक्रिया के साथ साथ समाप्ति के बाद आपको प्रधान बीपीएससी टीआरई थ्री जीरो का रिजल्ट भी देखने को मिलेगा। लेटेस्ट अपडेट में आप बना रहे, इसके लिए थैंक्स। वीडियो हेल्पफुल लगा लाइक शेयर कमेंट करिएगा और भी किसी प्रकार की जानकारी चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिख डालिएगा। Thanks for video watching. आज का दिन आप सभी के लिए शुभ हो।